Hello, welcome to Balaji education point. मैं आप सबका Balaji Education Point के प्राइवेट चैनल पे स्वागत करता हूं। A very warm welcome to all of you. चलिए देखते हैं आज की वीडियो के बारे में, किस टॉपिक पे रहेगी हमारी आज की वीडियो। बच्चों, वीडियो शुरू करने से पहले आज थॉट ऑफ the day देखते हैं। जब आप किसी एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, आपके माइंड में बहुत सारे थॉट्स आते हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जैसे हमारी निजी लाइफ हुई, हमारे आसपास इन्वायरमेंट में क्या हो रहा है, इन सारी बातों से आपका जो ध्यान है पेपर के ऊपर डिस्ट्रैक्ट होता है। तो जितना ज्यादा फोकस हो सके अपने एग्जाम पे करिएगा। आने वाले तीन से चार महीने बहुत सारे बच्चों की जिंदगी का निर्णायक मोड़ होंगे। तो मैं आशा करता हूं कि ये तीन से चार महीने जो आने वाले तीन से चार महीने हैं, इसमें आपकी नौकरी पक्का लगेगी। कुछ आप हमसे सीखेंगे, कुछ हम आपसे सीखेंगे, मिल बांट के ये जर्नी जरूर पूरी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का बच्चों जो वीडियो रहेगा वो कुछ खास है। इस वीडियो के अंदर हम लोग जनवरी 2022 से लेकर जून 2022 तक जो सबसे महत्वपूर्ण बुक्स और उनके रिलेटेड उनके जो राइटर्स हैं, ऑथर्स हैं, या फिर एक्स्ट्रा क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, उनको आप लोग देखने वाले हैं। जनवरी से लेकर बच्चों जून तक, यानी कि लगभग छह महीनों की पैंतालीस, फोर्टी फाइव सबसे इंपॉर्टेंट जो बुक्स हैं वो आज मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं। अगर आप प्रीवियस ईयर के कुछ एग्जाम देखें तो जिनमें current अफेयर पूछा जाता है, तो अगर मान लीजिए दो से तीन आप पेपर देते हो तो हर दूसरे या तीसरे एग्जाम के अंदर एक क्वेश्चन बुक्स के ऊपर पूछा जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले कृपया करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर जरूर करिएगा, और ये वीडियो बाइलैंग्वेज रहने वाला है बच्चों, जिसमें आपको इंग्लिश और पंजाबी दोनों भाषाओं में आपको स्टेटमेंट देखने को मिलेगी। चलिए देखते हैं। इस लेक्चर का बच्चों जो पीडीएफ है वो आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर। लगभग जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं ट्वेल्व के प्लस बच्चे जो हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे जुड़ चुके हैं। बहुत सारे बच्चे इस बात का गिला करते हैं, गुस्सा करते हैं कि सर आप पीडीएफ तुरंत क्यों नहीं देते। बच्चों ये जो वीडियो है ये पीपीटी पे बनती है। पीपीटी से पीडीएफ बनाने में एटलीस्ट दो दिन का समय लगता है, अड़तालीस आवर्स। अगर मैं अपना सारा टाइम पीडीएफ बनाने में लगा दूंगा तो मैं वीडियो के लिए कंटेंट कैसे प्रिपेयर करूंगा। तो कोई भी मेरी वीडियो है उसके लिए कम से कम अड़तालीस आवर्स आपको वेट करना है, उसका पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। इसके अलावा फिर भी आप अपने किसी कैरियर गाइडेंस के लिए मेरे से बात करना चाहते हैं, you can follow me on Instagram. आपको मेरा इंस्टाग्राम हैंडलर फॉलो करना होगा, Jatinsingla underscore one zero one zero three. इसके अलावा Balaji Education Point की अपनी पर्सनल ऐप है जिसपे बहुत सारे लाइव कोर्सेज चलते हैं, कॉम्बो टेस्ट सीरीज चलती है, पीडीएफ्स मिलते हैं, लाइव क्लासेस होती हैं, जीएस, मैथ, रीजनिंग के इंडिविजुअल कोर्सेज मिलते हैं। तो आप इस नंबर पर कॉल करके पता कर सकते हैं बच्चों। चलिए शुरुआत करते हैं।
लेते हैं बच्चों पहली किताब। पहली किताब का नाम है crunch time Narendra Modi national security crisis. आपको पता होना चाहिए कि जब अभी पंजाब में इलेक्शन थे तो नरेंद्र मोदी पंजाब आए थे, तो वहां पर एक उसका सिक्योरिटी इशू हुआ था, उसको लेकर पूरे इंडिया ने किस तरीके से रिस्पॉन्ड किया, क्या उसमें पॉजिटिविटी रही, क्या उसमें नेगेटिविटी रही, उसके ऊपर ये किताब लिखी गई, जिसका नाम रखा गया the crunch time Narendra Modi national security. और बच्चों इस किताब के राइटर हैं, किताब के राइटर का नाम है डॉक्टर श्रीराम चोलिया। डॉक्टर श्रीराम चोलिया ने लिखी Narendra Modi national security crisis. बच्चों किताब का नाम मैं दो बार तीन बार बारी बारी बोलूंगा ताकि आपके दिमाग में ये बात बैठ जाए, ठीक है जी। और इस बुक को रिलीज किसने किया है? Ministry of state external affair Meenakshi Lekhi ने। Sir ministry of state for external affair क्या होता है? इस समय इंडिया के जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं यानी कि विदेश मंत्री हैं वो है एस जयशंकर। बहुत पॉपुलर मंत्री हैं बीजेपी के एस जयशंकर। जब भी कोई बड़ा डिपार्टमेंट होता है तो मेन मिनिस्टर के नीचे एक और छोटा मिनिस्टर होता है जो मेन मंत्री के काम में उसकी हेल्प करता है, उसके आगे स्टेट लग जाता है। यानी कि मीनाक्षी लेखा जो है एक्चुअल में जो भारत के विदेश मंत्री हैं एस जयशंकर, उनके नेतृत्व में उनके अंडर काम करती हैं, इसलिए इनका नाम पड़ गया ministry of state for external affair. I hope आपको ये बात क्लियर होगी होगी बच्चों। लेते हैं नेक्स्ट किताब। नेक्स्ट किताब है प्यारे बच्चों queen of fire. Queen of fire ये किताब झांसी की रानी के, रानी लक्ष्मीबाई जो झांसी की रानी हुई हैं, ठीक है, फ्रीडम मूवमेंट के अंदर अंग्रेजों के खिलाफ ये बहुत बहादुरी से लड़ी। इस किताब में बताया गया है कि कैसे एक क्वीन सोल्जर बनी यानी कि सिपाही बनी और कैसे उन्होंने एक स्टेट्समैन की भूमिका निभाई। और इस किताब को बच्चों लिखा है देविका रंगचरी ने। द वेरी इंपॉर्टेंट किताब queen of fire, the book was written by Devika Rangachari. Next, इसके अलावा बच्चों इस किताब का जो पब्लिशर है उसका नाम जरूर याद रखेगा, डकबिल बुक। डकबिल बुक इस किताब के पब्लिशर के नाम है। नेक्स्ट बच्चों अगली किताब है अश्विनी श्रीवास्तव ने लिखी है। अश्विनी श्रीवास्तव इस किताब के राइटर हैं। किताब का नाम है the decoding Indian babudom. Decoding Indian babudom. देखिए ये किताब बेसिकली इंडियन ब्यूरोक्रेट्स जैसे आईएएस ऑफिसर्स हो गए, आईआरएस ऑफिसर्स हो गए, या जो बहुत बड़ी बड़ी पोस्टों पर बैठे हुए ऑफिसर्स हैं, अफसरशाही है जो, उसमें जो रेड टेपिज्म है, ਲਾਲ ਫੀਤੇਸ਼ਾਹੀ है, उसके ऊपर कटाक्ष करती है। ਇਹ ਦੱਸਦੀ ਹੈ ਵੀ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਕਿਵੇਂ ਜਿਹੜੀ ਬਾਬੂਡੋਮ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਬਾਬੂਜ਼ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਭੱਠਾ ਬਿਠਾ ਰਹੇ ਨੇ in Punjabi. The famous book Decoding Indian Babudom was written by Ashwini Srivastava. Clear बच्चों?
अश्विनी श्रीवास्तव। और ये अपने आप में पहले तरीके की किताब है जिसमें किसी ब्यूरोक्रेट सिस्टम को कटाश किया गया है, याद रखिएगा। Very famous book decoding Indian Babudom, written by Ashwini Srivastava. Next किताब लेते हैं बच्चों। अगली किताब है बच्चों वेरी इंपॉर्टेंट, 130% ये पेपर में आएगी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। किताब का नाम है टोम्ब ऑफ सैंड, यानी कि रेत की समाधि, टोम्ब ऑफ सैंड, रेत की समाधि, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट किताब बच्चों। और इस किताब की राइटर हैं गीतांजलि श्री, और इस किताब को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है डेजी रॉकवेल ने। अब बच्चों ये किताब इंपॉर्टेंट क्यों है? एक अवार्ड होता है जिसे इंटरनेशनल बुकर प्राइज बोलते हैं। ये अवार्ड जो है बेसिकली दुनिया की उन किताबों को दिया जाता है जो इंग्लिश में ट्रांसलेट होती हैं, यानी कि जो ओरिजिनली इंग्लिश में नहीं लिखी गई, ओरिजिनली किसी और भाषा में लिखी गई है, बाद में उन्हें ट्रांसलेट किया गया है इंग्लिश में। तो भारत की पहली ऐसी हिंदी किताब जिसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया और एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल बुकर प्राइज दिया गया, उस किताब का नाम है टॉम्ब ऑफ सैंड। ओरिजिनली लिखा है गीतांजलि श्री ने, रेत की समाधि, और इसका इंग्लिश वर्जन यानी कि इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट किया है प्यारे बच्चों, that is your Daisy Rockwell ने बच्चों। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट किताब है बच्चों, किताब का नाम है बिरसा मुंडा जनजातीय नायक, very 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 important, Birsa Munda जनजातीय नायक। और इस किताब को रिलीज किया है इंडिया के एजुकेशन मिनिस्टर श्री धर्मेंद्र प्रधान ने। अब कौन थे बिरसा मुंडा? बिरसा मुंडा एक बहुत बड़े आदिवासी नेता हुए हैं, बहुत बड़े आदिवासी कबीले के नेता हुए हैं जिन्होंने इंडियन फ्रीडम मूवमेंट में बहुत बड़ा योगदान दिया। अगर आप मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ें तो वहां पर ट्राइब्स की मूवमेंट्स आती हैं ड्यूरिंग द फ्रीडम मूवमेंट्स। इस तरीके से हमारे आदिवासी भाइयों ने, लोगों ने आज़ादी में अपना योगदान दिया। अगर आप आदिवासी समाज के सबसे बड़े फ्रीडम फाइटर के तौर पर देखें तो उनका नाम है बिरसा मुंडा। बिरसा मुंडा की 15 नवंबर को बर्थ एनिवर्सरी होती है। बिरसा मुंडा जी की 15 नवंबर को बर्थ एनिवर्सरी होती है, इसलिए हर साल 15 नवंबर, 15 नवंबर को हम लोग जनजातीय गौरव दिवस मनाते हैं। जनजातीय गौरव दिवस, जनजातीय गौरव दिवस, जनजातीय गौरव दिवस मनाते हैं। एक बार दोबारा सुनिएगा, धर्मेंद्र प्रधान जो इस समय इंडिया के एजुकेशन मिनिस्टर हैं बच्चों, इन्होंने बुक रिलीज की है बिरसा मुंडा जनजातीय नायक। 15 नवंबर को बिरसा मुंडा जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। उड़ीसा के एक बहुत बड़े ट्राइबल फ्रीडम नेता हुए हैं, ठीक है, बहुत बड़ा इनका योगदान है देश की फ्रीडम मूवमेंट के अंदर। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बच्चों।
अगर पूछा जाए ये किताब लिखी किसने है, धर्मेंद्र प्रधान ने जो इसको रिलीज किया है, इस किताब के ऑथर हैं professor Alok Chakrawal. Professor Alok Chakrawal, professor Alok Chakrawal. चलिए बच्चों, अभी तक जितनी किताबें हमने करी उन सारी किताबों को फटाफट से दोबारा रिवाइज करते हैं। Crunch times Narendra Modi national security crisis, ये किताब किसने लिखी? डॉक्टर श्रीराम चौलिया ने। देविका रंगचरी ने लिखी क्वीन ऑफ फायर, और अश्विनी श्रीवास्तव ने लिखी decoding Indian babudom. Next tomb of sand, सबसे महत्वपूर्ण सबसे इंपॉर्टेंट किताब, ये लिखी गीतांजलि श्री ने और इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया डेजी रॉकवेल ने। उसके बाद हमने किताब पढ़ी बिरसा मुंडा जनजातीय नायक, जिन्हें रिलीज किया भारत के एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने, और ये किताब लिखी किसने है? प्रोफेसर आलोक चक्रवाल ने ये किताब लिखी है प्यारे बच्चों। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बच्चों। अगली किताब है बच्चों, ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। किताब का नाम है tiger of Drass, tiger of Drass, captain Anuj Nair 23 Kargil hero. सबसे पहले बच्चों, ड्रास एक सेक्टर है। जब कारगिल का युद्ध हुआ, कारगिल का युद्ध हुआ, कारगिल के एरिया के अंदर एक सेक्टर है ड्रास, और उस एरिया को जीतने के लिए 23 साल के एक हमारे कैप्टन थे जिनका नाम था अनुज नायर, और वो उसमें शहीद हो गए। उन्हीं के ऊपर एक किताब लिखी है उनकी मदर मीना नायर और एक राइटर है हिम्मत सिंह शेखावत, इन्होंने मिलकर। That mean tiger of Drass written by Himmat Singh Shekhawat and Meena Nair. This किताब is dedicated to Kargil hero, Kargil war के जो हीरो हैं कैप्टन अनुज नायर। कारगिल की जो वॉर है 1999 में हुई थी बच्चों, याद रखिए। ड्रास एक सेक्टर है, इस सेक्टर को जीतने के लिए एक ऑपरेशन चलाया गया था, विजय ऑपरेशन। विजय ऑपरेशन, उसी ऑपरेशन के दौरान जो है कैप्टन अनुज नायर जो थे शहीद हुए थे। उसके बाद इन्हें भारत का second highest gallantry award, second highest gallantry यानी कि बहादुरी पुरस्कार भी दिया गया था, that is your Mahavir Chakra, Mahavir Chakra से भी सम्मानित किया गया था बच्चों। ये बात भी आपने याद रखनी है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं बच्चों। तो ठीक है जी, ये मैं आपको बता चुका हूं, मीना नायर और हिम्मत सिंह शेखावत ने लिखी है the tiger of Drass, captain Anuj Nair 23 Kargil hero. Next बच्चों आगे बढ़ते हैं। अगली किताब है बच्चों, ये किताब अगर आप छोड़ना भी चाहो तो छोड़ सकते हैं, the maverick effect, the maverick effect written by Harish Mehta. इस किताब के अंदर प्यारे बच्चों नासकॉम के बारे में बताया गया है। सर नासकॉम क्या होता है? देखिए, भारत में एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है national association, National Association of Software, National Association of Software and Service Company and Service Company. ये भारत में जो आईटी कंपनीज होती हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, इंटरनेट, कंप्यूटर, उनके पार्ट्स, उनसे जुड़ी हुई कंपनियों के बारे में डिसीजन लेती है। किस तरीके से नासकॉम इंडिया में बना और उसने भारत में आईटी रेवोल्यूशन लेके आया। आज दुनिया में अमेरिका के बाद अगर कोई सबसे बड़ा आईटी सेक्टर डेवलप कर रहा है बच्चों तो वो इंडिया है। तो इसके ऊपर किताब लिखी है बच्चों हरीश मेहता ने। नेक्स्ट किताब है बच्चों book title not just a night watchman, written by former CAG of India Vinod Rai. सबसे पहले नाइट वॉचमैन का मतलब होता है रखवाला, caretaker, security guard kind of. देखिए, जब ये सीएजी थे कुछ टाइम पहले तो बीसीसीआई के अंदर बहुत ज्यादा, बीसीसीआई क्या है जो भारत में क्रिकेट देखती है, वर्ल्ड की one of the richest sports body है बीसीसीआई। उसके अंदर किस तरीके से ब्लैक मनी का इस्तेमाल होता था या फिर उसके अंदर किस तरीके से करप्शन थी, उसको खत्म करने के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक कमेटी बनाई गई थी जिसके हेड थे विनोद राय। तो इसमें विनोद, विनोद राय ने बताया है अपनी किताब के अंदर कि कैसे उन 33 महीनों के अंदर जब ये उस पूरी बीसीसीआई के काम को देख रहे थे, कितनी मेहनत से इन्होंने बीसीसीआई को साफ किया, और उसी के ऊपर एक बुक लिखी है नॉट जस्ट अ वॉचमैन। और याद रहे ये भारत के सीएजी थे। सीएजी का मतलब Comptroller and Auditor General of India, Comptroller and Auditor General of India, Comptroller and Auditor General of India. CAG जिन्हें लेखाकार भी बोलते हैं, सीएजी का आर्टिकल होता है बच्चों 148, याद रखिएगा। क्लियर जी। नेक्स्ट बच्चों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट किताब है बच्चों हेयर योरसेल्फ। हेयर योरसेल्फ ये किताब लिखी है बच्चों प्रेम रावत ने। Hear yourself, this book was written by Prem Rawat. Next बच्चों आगे बढ़ते हैं, लेते हैं बच्चों नेक्स्ट किताब। किताब का नाम है the boy who wrote a constitution. एक ऐसे लड़के की कहानी जिसने भारत का संविधान लिखा। ऑब्वियसली ये बात कर रहे हैं डॉक्टर भीमराव बाबा साहब अंबेडकर जी की, फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, या फिर जिन्हें आजाद भारत का पहला लॉ मिनिस्टर बनने का भी सौभाग्य मिला। अब बच्चों ये किताब है बच्चों की जिसके अंदर अंबेडकर साहब का जो है बचपन का, चाइल्डहुड का जो स्ट्रगल है उसके ऊपर एक ड्रामा यानी कि एक तरीके से नाटक लिखा गया है। और इस किताब को लिखा है बच्चों राजेश तलवार ने। इस किताब को अंबेडकर साहब की 131st बर्थ एनिवर्सरी के दिन रिलीज किया गया। अंबेडकर साहब की बर्थ एनिवर्सरी होती है 14 अप्रैल को। 14 अप्रैल को, अभी जो रिसेंटली 14 अप्रैल निकल के गया, अंबेडकर साहब का एक सौ इकतीसवां बर्थ एनिवर्सरी थी। ठीक है जी। इसके अलावा आप याद रखिएगा अंबेडकर साहब की एक पॉलिटिकल पार्टी भी थी, आज भी है, जो इन्होंने आईएनसी कांग्रेस से अलग होकर बनाई थी, पंजाब के पेपर में पूछते हैं, Republic Party of India, Republic Party of India. I hope बच्चों ये बुक आपको समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, अगली किताब है बच्चों चाइनीज स्पाइज। स्पाइज होता है जासूस, from chairman Mao to Jinping. Obviously ये जो चाइना के प्रेसिडेंट है जिनपिंग, उन्हीं के ऊपर लिखी गई एक किताब है। एक फ्रेंच राइटर है रॉजर फेलिगॉट, रॉजर फेलिगॉट उनके द्वारा लिखी गई है। एक्चुअल में ये किताब 2008 में लिखी गई थी, अभी जस्ट इस किताब का जो है ट्रांसलेशन हुआ है। किताब का नाम है Chinese spies from chairman Mao to Jinping. ठीक है जी, इसके बारे में एक्स्ट्रा बात आप क्या याद रखेंगे, जैसा कि मैंने बताया फ्रेंच ऑथर है रॉजर फेलिगॉट, उनके द्वारा लिखी गई है और इसका ट्रांसलेशन किया है इंग्लिश के अंदर नटाशा लहरर ने। नटाशा लहरर ने इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया है बच्चों। आगे बढ़ते हैं बच्चों, नेक्स्ट किताब है आपके पास तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन है इस समय। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं एम के स्टालिन, उनकी स्वजीवनी यानी कि ऑटोबायोग्राफी है जिसका नाम है बच्चों उंगलिल उरुवन। उंगलिल उरुविन यानी कि जिसका मत-, मतलब होता है वन अमंग यू, जेड़ा थोड़े सारिਆਂ दे विचों है, यानी कि जो भीड़ में से उठकर आगे आया है उसे बोला जाता है one among you. M K Stalin की ऑटोबायोग्राफी है उंगलिन उरुवन, याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, डायरेक्टली पेपर में पूछे जाने के इसके पूरे पूरे चांसेस हैं। इसके अलावा कुछ एक्स्ट्रा बातें मैं आपको इनके ऊपर जरूर बताऊंगा। एम के स्टालिन जो इस समय तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं, उनकी पार्टी का नाम याद रखिएगा डीएमके, द्राविड़ा मुनेत्र कड़गम, द्राविड़ा मुनेत्र कड़गम। इस किताब के अंदर स्टालिन के जो अर्ली लाइफ एक्सपीरियंस हैं राजनीति में आने से पहले, उन्हीं के ऊपर ये किताब लिखी गई है। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। आपको सिंपल याद रखना है कि एम के स्टालिन जो कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं, उनके ऊपर लिखी गई किताब का नाम क्या है, बस ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट अगली किताब है प्यारे बच्चों the millennial Yogi, the millennial Yogi, ये बुक लिखी है दीपम चैटर्जी ने। दीपम चैटर्जी ने ये किताब लिखी है बच्चों। नेक्स्ट किताब है बच्चों आपके पास queen of Indian pop, very important, the queen of Indian pop. Pop एक म्यूजिक होता है। The authorised by biography of Usha Uthup. यहां पर आप देख सकते हैं ये बड़ी ही फेमस इंडिया की पॉप सिंगर है, उषा ताई बोलते हैं, उषा दा भी बोलते हैं, और इन्हीं के बायोग्राफी है, इनकी जीवनी है, ये लिखी है सृष्टि झा ने। The queen of Indian pop, the authorised biography of Usha Uthup, written by Srishti Jha. ठीक है जी, ये न्यूज भी इंपॉर्टेंट है बच्चों, जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट किताब है आपके पास बच्चों blue book, blue the blue book, Author and journalist Amitabh Kumar ने ये किताब लिखी है, ब्लू बुक। ये इंपॉर्टेंट है किताब, याद रख सकते हैं तो रखिएगा जरूर, इंपॉर्टेंट है ये किताब। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट, नेक्स्ट किताब है बच्चों बुक ऑन प्राइम मिनिस्टर, देश के प्रधानमंत्री के ऊपर किताब है। किताब का नाम है twenty year journey in politics, Modi at the rate twenty, Modi at the rate twenty. इसमें बताया गया है कि नरेंद्र मोदी जब गुजरात के सीएम थे, गुजरात के मुख्यमंत्री थे और अब देश के प्रधानमंत्री हैं, उनका जो 20 साल का पॉलिटिकल करियर रहा है उनके ऊपर कुछ अनछुए पहलू। किताब का नाम है बच्चों Modi at the rate twenty, Modi at the rate twenty. ये किताब बच्चों लिखी है बहुत सारे भारत के इंटेलेक्चुअल्स, इंटेलेक्चुअल्स क्या होते हैं? बुद्धिजीवी, एक्सपर्ट्स, और इस किताब को कंपाइल्ड किया गया है by the Blue Craft Digital Foundation. तो आप याद रखेंगे Modi at the rate twenty dreams meet delivery, ये पूरे किताब का नाम है Modi at the rate twenty dreams meet delivery. This किताब was compiled by Blue Craft Digital Foundation. ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट किताब है बच्चों, किताब का नाम है मॉनसून। इसे पब्लिश किया है साहित्य अकेडमी ने। साहित्य अकेडमी दिल्ली के अंदर है, भाषा से जुड़ी हुई एक बहुत बड़ी अकेडमी है। साहित्य अकेडमी के नाम पर एक अवार्ड भी है जिसे साहित्य अकेडमी अवार्ड कहते हैं। साहित्य अकेडमी 1954 में बनी थी और हाल ही में इसने अपनी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की है। तब एक बुक रिलीज की है मॉनसून, जिसे लिखा है अभय कुमार ने। अभय कुमार ने ये किताब लिखी है बच्चों। क्लियर? साहित्य अकेडमी के बारे में मैं आपको कुछ बातें बताता हूँ। साहित्य अकेडमी लगभग 22 के करीब जो भारत की ऑफिशियल लैंग्वेज है उनके अंदर ये अवार्ड देती है। तो क्वेश्चन ये पूछा गया है पंजाब के पेपरों में कि साहित्य अकेडमी के पहले प्रेसिडेंट कौन थे? तो साहित्य अकेडमी के पहले प्रेसिडेंट खुद देश के पहले राष्ट्र प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। साहित्य अकेडमी के पहले प्रेसिडेंट देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। क्वेश्चन आता है साहित्य अकेडमी का पहली बार अवार्ड पंजाबी भाषा के लिए किसे दिया गया? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो साहित्य अकेडमी का पंजाबी भाषा के लिए पहली बार अवार्ड दिया गया ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ। ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਿਤਾਬ ਸੀ ਮੇਰੇ ਸਈਆਂ ਜੀਓ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਸਈਆਂ ਜੀਓ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਦਿਆ ਗਿਆ। ਭਾਈ ਵੀਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ father of modern Punjabi literature ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, father of modern Punjabi literature ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਪੁੱਛਿਆ ਜਾਵੇ ਬੱਚੋ ਪਹਿਲੀ ਫੀਮੇਲ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹਿਤਿਆ ਅਕੈਡਮੀ ਅਵਾਰਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਪ੍ਰੀਤਮ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਪ੍ਰੀਤਮ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ ਪ੍ਰੀਤਮ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਹੈ ਸੁਨੇਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਿਤ ਅਕੈਡਮੀ ਅਵਾਰਡ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ बच्चों। नेक्स्ट किताब है बच्चों autobiography of former cricketer G R Vishwanath titled Rest Assured. Book का नाम है बच्चों रिस्ट एश्योर्ड। रिस्ट क्या होता है? ये जो प्लेयर्स होते हैं, खासकर भारत के एक बहुत फेमस प्लेयर थे राहुल द्रविड़, आजकल कोच भी हैं, वो रिस्ट के साथ खेला करते थे, उन्हें रिस्ट का जादूगर बोलते थे। रिस्ट होता है कलाइयों का इस्तेमाल करना। तो रिस्ट एश्योर्ड ये एक ऑटोबायोग्राफी है, भारत के फॉर्मर क्रिकेटर जी आर विश्वनाथ ने ये किताब लिखी है। अब ये किताब इसलिए जरूरी है क्योंकि जी आर विश्वनाथ अपने समय के एक बहुत बड़े क्रिकेटर रह चुके हैं। क्लियर जी? दोबारा से सुन लीजिए, ऑटोबायोग्राफी है फॉर्मर इंडियन क्रिकेटर कप्तान जी आर विश्वनाथ, और इसको को-ऑथर किया है बच्चों सीनियर जर्नलिस्ट आर कौशिक ने। को-ऑथर किया है बच्चों किसने? सीनियर जर्नलिस्ट आर कौशिक ने। नेक्स्ट किताब है बच्चों road to one thousand, road to one thousand, और इस किताब को रिलीज किया है स्पोर्ट्स स्टार और द हिंदू ग्रुप ने मिलकर। इस किताब के अंदर बच्चों एक हजार ऐसी पिक्चर का संग्रह है जो इंडिया की अभी तक की क्रिकेट हिस्ट्री को शो करती हैं। अभी तक की इंडिया की जो क्रिकेट हिस्ट्री रही है उसको प्रदर्शित करती हुई ऐसी एक हजार फोटो हैं। ठीक है, 520 पेज की ये किताब है जिसमें लगभग 1000 पिक्चर्स की कलेक्शन है जो अभी तक की इंडियन क्रिकेट हिस्ट्री को, जर्नी को कैप्चर करती हैं। क्लियर बच्चों? इसे 1983 के जो टीम ने वर्ल्ड कप जीता था, भारत ने पहली बार क्रिकेट वर्ल्ड कप 1983 में जीता था, उस टीम के प्लेयर सुनील गावस्कर हुए, सैयद किरमानी हुए, दिलीप वेंगसरकर हुए, मोहम्मद अजहरुद्दीन हुए, इन सभी ने मिलकर इस बुक को रिलीज किया है। लेकिन इस बुक को मेनली रिलीज करने का जो श्रेय जाता है बच्चों, वो जाता है स्पोर्ट्स स्टार और द हिंदू ग्रुप को। क्वेश्चन आपसे बच्चों ये पूछा जा सकता है कि road to one thousand, road to one thousand ये बुक किसने रिलीज करी है? स्पोर्ट्स स्टार और हिंदू ग्रुप ने। और इसको रिलीज करने के लिए खुद 1983 की जो क्रिकेट विनिंग टीम थी उनके प्लेयर मौजूद थे बच्चों। नेक्स्ट आगे चलते हैं बच्चों। नेक्स्ट है बच्चों, बुक का नाम है the more than just a surgery, more than just a surgery, life lessons beyond OT. OT का मतलब होता है ऑपरेशन थिएटर। एक डॉक्टर हैं, डॉक्टर का नाम है that is your doctor Tehemton Erach Udwai, doctor Tehemton Erach Udwai, जिनको भारत में फादर ऑफ लेप्रोस्कोपी कहा जाता है, फादर ऑफ लेप्रोस्कोपी, और इन्हें पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है। इन्होंने एक किताब लिखी है कि अपने ऑपरेशन थिएटर के दौरान किस तरीके से इन्होंने लोगों की मौत होते देखी, लोगों को बचता हुआ देखा, क्या क्या इनके अपने सेंटिमेंट्स है, उसके ऊपर ये किताब लिखी गई है बच्चों। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट किताब है बच्चों, इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है।
अनफिल्ड बैरल्स, बैरल्स होते हैं जब तेल का रेट बढ़ता है ना तो वो कैसे आता है, बैरल्स के हिसाब से। जब इंडिया बाहर से रेट खरीदता है तो बैरल खरीदता है, तेल खरीदता है तो उसके बैरल खरीदता है। बैरल का मतलब होता है container. Unfilled barrels, India's oil story, Bharat के तेल की कहानी, ये बुक लिखी है रिचा मिश्रा ने। भारत अपनी जरूरत का सबसे ज्यादा जो तेल इंपोर्ट करता है बच्चों, वो करता है इराक से, और हाल ही में दूसरे नंबर पर आया है रशिया। पहले रशिया काफी पीछे था, लेकिन अब इंडिया ने रशिया से तेल मंगवाना बहुत ज्यादा मात्रा में मंगवाना शुरू कर दिया है। तो सबसे ज्यादा तेल आता है इराक से, नंबर दो पे रशिया से, और नंबर तीन से आता है सऊदी अरेबिया। पहले सऊदी अरेबिया दूसरी पोजीशन पे था, लेकिन अब सऊदी अरेबिया तीसरी पोजीशन पे चला गया है बच्चों। नेक्स्ट बुक है बच्चों आपके पास, किताब का नाम है, किताब का नाम है on board test trial triumph my years in BCCI, written by Ratnakar Shetty. फिर से सुनिए, बुक का नाम है on board test trial triumph. BCCI के एक सदस्य हैं जिनका नाम है रत्नाकर शेट्टी। इसमें उन्होंने बीसीसीआई की इनसाइड स्टोरी को क्रैक किया है कि किस तरीके से बीसीसीआई के इनसाइड उनके समय पर ऐसी कौन सी कहानियां हैं जो छुपी की छुपी रह गई और इन्होंने अपनी किताब के दौरान उनको बताया है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। किताब है बच्चों a children's book, the little book of joy, authored by Dalai Lama. Super important किताब। His highness Dalai Lama Buddha धर्म के एक बहुत बड़े जाने माने विख्यात गुरु हैं। The little book of joy written by Dalai Lama, और उनके साथ हैं देशमुंद तुतु। देशमुंद तुतु और दलाई लामा ने मिलकर लिखी है बच्चों की एक किताब जिसका नाम है अ चिल्ड्रंस बुक। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है बच्चों आपके पास किताब का नाम है इंडियन एग्रीकल्चर टुवर्ड्स 2030, यानी कि भारत का जो कृषि है 2030 तक क्या सोच रहा है, किस तरीके से आगे बढ़ेगा, किस डायरेक्शन में आगे बढ़ेगा। यह किताब भारत के नीति आयोग और FAO food and agriculture organisation, जिसका हेडक्वार्टर आपको रोम इटली में मिलेगा। रोम की इटली की राजधानी है, वहां पर इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। भारत का think tank NITI Aayog and food and agriculture organisation दोनों ने मिलकर ये किताब लिखी है, इंडियन एग्रीकल्चर टुवर्ड्स 2030। 16 अक्टूबर को वर्ल्ड फूड डे मनाया जाता है, एक्स्ट्रा तौर पर याद रखिए। वर्ल्ड फूड डे कब मनाया जाता है? 16 अक्टूबर को। नेक्स्ट किताब है बच्चों, किताब का नाम है पूर्ति प्रदति श्री सौम्या। पूर्ति प्रदति श्री सौम्या, यहां पर एस साइलेंट है। पूर्ति प्रदति श्री सौम्या ये आंध्र प्रदेश के एक सोशल वर्कर थे और इस किताब को रिलीज किया है इस समय के देश के वाइस प्रेसिडेंट और राज्यसभा के चेयरमैन वेंकैया नायडू जी के द्वारा, वेंकैया नायडू जी के द्वारा। और इस किताब को लिखा है के श्याम प्रसाद ने। फिर से सुनिए, किताब का नाम है पूर्ति प्रदति श्री सौम्य, आंध्र प्रदेश के एक सोशल वर्कर थे, उनके बारे में ये किताब बच्चों लिखी गई है। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट आगे चलते हैं। नेक्स्ट किताब है बच्चों a book titled fearless governance. Fearless governance मतलब निडर होकर जिसने शासन किया। ये किताब लिखी है पुडुचेरी की former lieutenant governor Kiran Bedi के द्वारा। इंपॉर्टेंट है बच्चों, डबल स्टार मार्क कर सकते हो। किरण बेदी अपने टाइम पे आईपीएस ऑफिसर रही हैं, काफी मशहूर रही हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नेक्स्ट किताब है बच्चों India that is Bharat. India that is Bharat, colonialism, civilisation and constitution. India that is Bharat, ये भारतीय संविधान का आर्टिकल नंबर वन है। तो India that is Bharat, colonialism, civilisation, constitution, this book was written by J Sai Deepak. J Sai Deepak के द्वारा ये किताब लिखी गई है। जे साई दीपक ने लिखी है India that is Bharat, colonialism, civilisation and constitution. Next है बच्चों, महेंद्र सिंह धोनी के ऊपर एक ग्राफिक नोवेल लिखा गया है। ग्राफिक यानी कि जिसमें महेंद्र सिंह धोनी के अलग-अलग फोटो के रूप में ग्राफ्स होंगे। ग्राफिक नोवेल का नाम है Atharva the origin. Very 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 important question, ठीक है बच्चों। अब इसमें बच्चों नेक्स्ट आपसे क्या पूछा जाएगा, इस बुक का राइटर कौन है? तो इस बुक के राइटर हैं रमेश थामिलमणि। रमेश थामिलमणि इस बुक के राइटर हैं और इस बुक को बच्चों रिलीज कर रहा है विरजू स्टूडियो एंड मिडास मिलकर। विरजू स्टूडियो और मिडास मिलकर इस बुक को रिलीज कर रहा है। नेक्स्ट आगे देखते हैं बच्चों, अगली किताब है the golden boy Neeraj. The golden boy Neeraj Chopra, इन्होंने अभी ओलंपिक्स के अंदर भारत के लिए जेवलिन थ्रो के अंदर गोल्ड मेडल जीता है और इसे पंजाब के एक राइटर हैं नवदीप सिंह गिल, उन्होंने रिलीज किया है बच्चों। नेक्स्ट आगे देखते हैं, अगली किताब है बच्चों अटल बिहारी वाजपेयी। अटल बिहारी वाजपेयी, और इस किताब को लिखा है सागरिका घोष ने, जिसमें भारत के former prime minister Shri Atal Bihari Vajpayee के बारे में बताया गया है। अटल बिहारी वाजपेयी जी के ऊपर एक गुड गवर्नेंस डे मनाया जाता है, गुड गवर्नेंस डे। आप जरा मुझे कमेंट बॉक्स पे लिख के बताओ कि अटल बिहारी वाजपेयी के ऊपर गुड गवर्नेंस डे कौन सी तारीख को मनाया जाता है। नेक्स्ट बच्चों, अगला बच्चों किताब है turn around India's 2020 surmounting past legacy. Turn around India's 2020 surmounting past legacy, और इसे रिलीज किया है बच्चों former union minister MP Shri J Aurum ने। जे ऑरम भारत के फॉर्मर ट्राइबल अफेयर मिनिस्टर रह चुके हैं, उन्होंने इस बुक को रिलीज किया है या लॉन्च किया है। बुक का नाम है turn around India's 2020 surmounting past legacy, और इस बुक के बच्चों ऑथर हैं आरपी गुप्ता, याद रखिएगा। नेक्स्ट किताब है बच्चों सुपर इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट।
How to prevent the next pandemic, अपने आप को अगले पेंडेमिक में से कैसे बचाइए। दुनिया के बिजनेस टाइकून, बहुत बड़े बिजनेस टाइकून और माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के मालिक बिल गेट्स ने यह किताब लिखी है। सुपर इंपॉर्टेंट बच्चों, सुपर इंपॉर्टेंट। इसके अलावा बिल गेट्स पहले भी 2021 में किताब लिख चुके हैं, how to avoid a climate disaster. यानी कि दो किताबें याद रखनी है, how to prevent the next pandemic और नेक्स्ट किताब का नाम है बच्चों how to avoid a climate disaster. और ये दोनों किताबें माइक्रोसॉफ्ट के ऑनर बिल गेट्स ने लिखी हैं। नेक्स्ट किताब है a nation to protect, a nation to protect, जिसके राइटर हैं बच्चों प्रियाम गांधी मोदी। प्रियम गांधी मोदी के द्वारा ये किताब लिखी गई है। नेक्स्ट किताब है बच्चों, नेक्स्ट किताब है बच्चों the founder the story of PayPal and the entrepreneurs who shaped Silicon Valley. Silicon Valley एक जगह है अमेरिका के अंदर जहां पर दुनिया की हर एक बड़ी आईटी कंपनी जैसे एडोब हो गया, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, एप्पल हो गया, हर एक कंपनी का ऑफिस है। तो इसमें बताया गया है कि किस तरीके से बहुत सारे जो एंटरप्रेन्योर थे, यानी कि जिन्होंने हाल हाल ही में अपना काम स्टार्ट किया था, स्टार्टअप शुरू किया था, किस तरीके से उनकी वजह से अमेरिका में जो है सिलिकॉन वैली जो है दुनिया की सबसे बड़ी आईटी कंपनी बन गई। और इस बुक को लिखा है बच्चों जिमी सोनी ने। जिमी सोनी के द्वारा लिखी गई किताब का नाम है the founders the story of PayPal and the entrepreneurs who shape the Silicon Valley बच्चों। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट नेक्स्ट किताब है बच्चों, किताब का नाम है Soli Sorabjee, Soli Sorabjee life and times. Soli Sorabjee Bharat के former attorney general of India भी रह चुके हैं। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को first law officer of India भी कहा जाता है। भारत का पहला कानूनी अधिकारी अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया को कहते हैं। भारतीय संविधान के आर्टिकल 76 के तहत आता है। इसकी नियुक्ति खुद देश के राष्ट्रपति करते हैं। और भारत के भूतपूर्व यानी कि former attorney general of India Soli Sorabjee के ऊपर किताब लिखी है अभिनव चंद्रचूड़ ने। अभिनव चंद्रचूड़ बच्चों राइटर है और किताब जो लिखी गई है सोली सरबजीत के ऊपर लिखी गई है, जिसका पूरा नाम है Soli Sorabjee the life and times. Next बच्चों, अगली किताब है a book on Rabindranath Tagore. A book on Rabindranath Tagore, जिन्होंने भारत के लिए पहला नोबेल प्राइज जीता, जिन्होंने भारत का राष्ट्रीय धुन जनगण मन अधिनायक जय हे लिखी। क्लियर है जी? और इस बुक को लिखा है उमा दास गुप्ता ने। A book on Rabindranath Tagore written by Uma Das Gupta.
अगली किताब है बच्चों the great tech times, tech यानी कि technology. The great tech times book was written by Anirudh Suri, Anirudh Suri. Next किताब है बच्चों Gandhi's assassination, the making of Nathuram Godse and his idea of India. इसमें बताया गया है कि नथुराम गोडसे ने क्यों गांधी को मारा और नथुराम गोडसे जो थे खुद अपने आप को एक देशभक्त मानते थे और उनका आइडिया क्या था भारत के लिए। The Gandhi's assassination and the making of Nathuram Godse and his idea of India. और बच्चों इस बुक को ऑथर किया है धीरेन्द्र कुमार झा ने, धीरेन्द्र कुमार झा ने, याद रखेंगे। नेक्स्ट किताब है बच्चों super important, very very important, ठीक है जी, रतन टाटा's बायोग्राफी। ठीक है, भारत के बहुत बड़े बिजनेस टाइकून हैं, टाटा कंपनी के मालिक रतन टाटा की बायोग्राफी है और former IAS officer Thomas Mathew ने ये किताब लिखी है। थॉमस मैथ्यू ने किताब लिखी है रतन टाटा's बायोग्राफी, याद रहे बच्चों। नेक्स्ट किताब है बच्चों बॉस, सुभाष चंद्र बोस के ऊपर लिखी गई है किताब the boss, untold story of inconvenient nationalist, the untold story of inconvenient या अनकन्वेंट नेशनलिस्ट। और this book was written by Chandrachud Ghosh, Chandrachud Ghosh. Next किताब है बच्चों Mamata beyond 2021, Mamata beyond 2021 written by Jayanta Ghoshal, Jayanta Ghoshal. Clear बच्चों। नेक्स्ट अगली किताब है the winning formula, the winning formula for success, जीतने का विनिंग फॉर्मूला क्या है। इंडिया की ये पहली स्पोर्ट्स मार्केटिंग बुक है और इसे लिखा है विनीत कर्निक ने, विनीत कर्निक ने लिखी है the winning formula for success. Next अगली किताब है बच्चों लोकतंत्र के स्वर, लोकतंत्र के स्वर एंड द रिपब्लिक एथिक्स, लोकतंत्र के स्वर द रिपब्लिक एथिक्स। इस किताब को रिलीज किया है भारत के एजुकेशन मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान ने और youth and sports minister Anurag Thakur ने। क्लियर बच्चों। नेक्स्ट आगे चलते हैं। किताब का नाम है Gautam Adani the man who change the India, Gautam Adani the man who change the India. बहुत बड़े बिजनेस टाइकून हैं, अडानी कंपनी के मालिक हैं गौतम अडानी, और इसे लिखा है आर एन भास्कर ने, आर एन भास्कर ने बच्चों। आज की आखिरी किताब है बच्चों अ प्लेस कॉल्ड होम, एक ऐसी जगह जिसे आप घर कह सकते हैं, by the best selling author Preeti Shenoy. Preeti Shenoy ने किताब लिखी है अ प्लेस कॉल्ड होम। ये बच्चों आज की सबसे महत्वपूर्ण 45 बुक्स है, इनको लिखो, डेली पाँच पाँच दस दस करके याद करो। 48 आवर्स के अंदर इसका पीडीएफ मिल जाएगा। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you so much.